आज से करीब छियासठ मिलियन साल पहले धरती पर करीब दस किलोमीटर से भी बड़ा asteroid गिरा था और उसने धरती पर सारे dinosaurs को खत्म कर दिया था। वेल, ये है टीम asteroid और ये है टीम वॉल्केनो, जिनका कहना कुछ ये है। आज से छियासठ मिलियन साल पहले धरती के अंदर से करीब पाँच लाख क्यूबिक किलोमीटर्स में उबलता हुआ लावा निकला और उसने इस धरती पर जीवन को पूरी तरीके से खत्म कर दिया और साथ ही साथ पूरे dinosaurs की प्रजाति को भी। हम्म तो dinosaurs के खत्म होने का रीज़न क्या है? देखो, इस सवाल का जो जवाब है ना, उसको ढूंढने के लिए बहुत सारे अलग अलग रिसर्चर्स, अलग अलग जो साइंटिस्ट हैं, उन्होंने अपनी अपनी थ्योरीज दी हैं। कुछ कहते हैं कि बहुत एक कॉस्मिक रेज की वजह से जो dinosaurs है वो खत्म हो गए, खतरनाक कॉस्मिक रेज की वजह से। कुछ कहते हैं कि उन सबको बहुत बड़ी महामारी हो गई थी, मतलब कोई बीमारी फैली जो एक से दूसरे को फैलती गई और इस तरह से पूरा dinosaurs की जितनी भी प्रजाति हैं वो सारी की सारी बीमारी के चलते खत्म हो गई। कुछ कहते हैं कि जब मतलब ये इतने सालों पहले, हज़ारों लाखों साल पहले, हमारे धरती का पूरा जो ज़मीन वाला हिस्सा था वो एक साथ था और बाकी जो पानी का हिस्सा था वो एक साथ था। हम सबको पता है टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट की वजह से ये सारी चीज़ें अलग अलग हुई हैं। तब यहाँ पर कुछ का कहना है कि जब ये पूरी धरती एक साथ थी तो ये लगभग मोस्ट ऑफ the ninety percent हिस्सा जंगल था और किसी वजह से इस पूरे इलाके में आग लग गई और उस आग की वजह से धरती पर जीवन पूरी तरीके से खत्म हो गया। लेकिन इन सारी थ्योरीज में से ये जो दो थ्योरीज है ना, ये दो थ्योरीज सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग है क्योंकि इसके एविडेंस हमें सबसे ज़्यादा सही और सबसे ज़्यादा एक्यूरेट लगे। तो आज की वीडियो में हम इन्हीं दोनों पर फोकस करेंगे और देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सी थ्योरीज जीतती है। टीम वोल्केनो के हिसाब से उस वक्त जमीन से करीब पाँच लाख क्यूबिक किलोमीटर्स में लावा निकला जो कि dinosaurs के खत्म होने का कारण बना। और क्या आपको पता है कि जमीन के अंदर से जो ये लावा निकला था वो कहाँ निकला था? वो निकला था डेक्कन ट्रैप्स में, जो कि महाराष्ट्र इंडिया में मौजूद है। मतलब देख रहे हो कि इंडिया की हिस्ट्री कितनी ज़्यादा एंशिएंट है, कितनी ज़्यादा पुरानी है। इवन जब dinosaurs यहाँ पर थे तब के इवेंट्स भी आज हमें देखने को मिल जाते हैं हमारे भारत में। तो यार इसी बात पर एक लाइक तो ज़रूर बनता है। खैर, अगर आप कभी डेक्कन ट्रैप्स के आसपास गए हो तो ये पूरा का पूरा इलाका, जो लावा होता है वो जब ठंडा हो जाता है तो उससे जो पत्थर बनता है ना, उसको हम इग्नियस रॉक या मैग्मेटिक रॉक कहते हैं। तो इस रॉक से ये पूरा का पूरा हिस्सा बना हुआ है। रिसर्चर्स के मुताबिक जब ये लावा एक्सपोजर हुआ था, मतलब जब ये वॉल्केनिक एक्टिविटी हुई थी, तो उस टाइम इस धरती पर इतनी ज़्यादा मात्रा में गैसेज निकली, इतनी ज़्यादा मात्रा में हीट निकली इन लावास की वजह से कि उसने धरती के ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर को बढ़ा दिया था। और वो इतना बढ़ा दिया था कि इस धरती पर मौजूद थ्री फोर्थ स्पीशीज पूरी तरीके से ख़त्म हो गई थी।
अब हाँ, हो सकता है, सही बात है, लेकिन इससे ये साबित नहीं होता कि उन थ्री फोर्थ स्पीशीज में से dinosaurs भी हों। वेल, इसका जवाब मिला हमें सेडिमेंट कोर्स में। दो हज़ार बारह में इंडियन ओशन डिस्कवरी प्रोग्राम के तहत दुनिया के अलग अलग जगहों में से, समुद्र के तल में से अलग अलग सेडिमेंट कोर्स के सैंपल्स निकाले गए थे। अब आप सोचोगे ये सेडिमेंट कोर्स होते क्या हैं? तो देखो, आप सबको पता है कि हमारी जो धरती है उसकी एक एक लेयर बनने में हज़ारों लाखों सालों का टाइम लगता है। अब अगर हम जो हम जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर अगर हम गड्ढा खोदकर सैंपल्स निकालने की कोशिश करें तो वो तो काफ़ी गलत होगा, क्योंकि हमें नहीं पता कि पिछले दस साल बीस साल में यहाँ पर मिट्टी डाली गई है नहीं डाली गई है। मतलब कुल मिलाकर यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा होती है, तो यहाँ से अगर हम सैंपल निकालेंगे तो वो सही सैंपल्स नहीं होंगे। इसीलिए साइंटिस्ट क्या करते हैं, समुद्र के अंदर नीचे बिल्कुल जहाँ पर ह्यूमन का इंटरेक्शन नहीं हो सकता, तो वहाँ पर ऐसी होलो पाइप्स डाली जाती हैं नीचे और वहाँ से मिट्टी के सैंपल्स को कलेक्ट किया जाता है, जो कि बाहर निकलने के बाद इस तरीके के सिलेंड्रिकल शेप में मिलते हैं। और जब हम इनको बीच में से खोलते हैं तो हमें अलग अलग लेयर देखने को मिलती है, जो कि हज़ारों लाखों साल पुरानी हो सकती है। तो जब दो हज़ार बारह से निकाली गई इन सेडिमेंट कोर्स को एक साथ लाया गया और इस पर स्टडीज़ करी गई, तो हमें इसमें चालीस मिलियन साल पुरानी अपने धरती की क्लाइमेट हिस्ट्री जानने को मिली और साथ ही साथ हमें मिला के टी या के पी जी बाउंड्री। अब देखो, ये जो बाउंड्रीज हैं इनको मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। हम अभी यहाँ पर धरती पर रह रहे हैं, हमारे पास ऑक्सीजन है, हमारे पास समुद्र है, हमारे पास पेड़ पौधे हैं, तो ये एक एरा है। अब मान लो ये एरा दो लाख साल तक चलता है। अब आज से लेकर दो लाख साल तक धरती भी रहेगी, समुद्र भी रहेगा, पेड़ पौधे भी रहेंगे, हम इंसान भी रहेंगे। मान लो कि अभी से एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार साल बाद हमारे धरती में चेंजेस होना शुरू हो जाते हैं और उसके बीस हज़ार साल बाद, मतलब आज से टोटल करीब दो लाख साल बाद, यहाँ पर हमारी धरती पर एक ऐसी स्पीशीज रहने लगती है जिसको ना ऑक्सीजन की ज़रूरत है, ना पानी की ज़रूरत है, इन सारी चीज़ों की उसको ज़रूरत नहीं है। तो अब वो एक नया एरा शुरू हो जाएगा। अभी की जो मिट्टी है वो मिट्टी देखो मैंने सैंपल के लिए बनाया है, अभी की जो हमारी मिट्टी है वो कुछ ऐसी होगी। अब मान लो जब हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है तब की मिट्टी हमारी कुछ ऐसी होगी। तो ये मिट्टी में अब ये आप इसको, ये एक सेडिमेंट कोर होगी। अगर हम उस टाइम पर आज से दो लाख साल बाद निकालेंगे सेडिमेंट कोर्स को, तो वो ऐसी कुछ देखने को मिलेगी हमें। अब यहाँ पर आप इसको एक टाइमलाइन की तरह भी समझ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये हम इंसान हैं, ये जो टाइमलाइन है ये अभी तक चल रही है, मतलब सब कुछ ठीक है। अब यहाँ से चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई और यहाँ पर जाकर पूरी चीज़ चेंज हो गई। तो ये जो ब्लैक लाइन आप देख रहे हो ये दो एरा को सेपरेट करती है। मतलब अब ये जो बाउंड्री भी देख रहे हो ना, ये भी कई हज़ार या कई सौ सालों तक का टाइम हो सकता है। इसमें एक लेयर जो होगी वो भी कई सौ साल की होगी। ये जो टाइम देख रहे हो ये पूरा दो लाख साल तक का है। तो अब इमेजिन करो कि छोटी सी लेयर कितने हज़ार सालों की होगी। तो इससे आप ये समझ सकते हो कि जो बाउंड्रीज होती हैं वो दो एरा को अलग अलग सेपरेट करती हैं। तो केटी या केपीजी बाउंड्री जो थी वो क्रिटेशियस पीरियड और पेलियोजीन पीरियड, इन दोनों को, इन दोनों एरा को सेपरेट करती थी। तो इसीलिए इस वाली बाउंड्री को केटी या केपीजी बाउंड्री कहते थे। तो अब टीम वॉल्केनो का कहना था कि जो dinosaurs खत्म हुए और उससे पहले जो तीन और बड़े मास extinction हुए थे उसमें कहीं ना कहीं वॉल्केनिक एक्टिविटीज शामिल थी। हाँ, माना कि आपका asteroid जो है वो गिरा था, लेकिन उससे बहुत मतलब पूरी दुनिया की लाइफ खत्म नहीं हो सकती। हो सकता है जो लोकल जैसे बम गिरता है तो आसपास के इलाके खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह आपका जो asteroid गिरा था उससे आसपास के इलाके खत्म हो गए होंगे, लेकिन लाइफ खत्म नहीं हुई होगी। बट दो हज़ार उन्नीस में साइंटिस्ट ने FINALLY इसका जवाब ढूंढने का तरीका निकाल ही लिया। अब देखो, लॉजिकली सोचो कि धरती पर जीवन खत्म हो गया था उस टाइम पर, इस बात को प्रूफ करने का क्या तरीका है? हम ए आई, सुपर कंप्यूटर्स, इनकी मदद से एक ऐसा इन्वायरमेंट, कंप्यूटर सिमुलेशन बनाए जो पूरा उस टाइम पर जो हमारी क्लाइमेट हिस्ट्री थी, जो हमारे टेम्परेचर वगैरह थे, उन सबको बिल्कुल कॉपी कर सके। मतलब एक वर्चुअल दुनिया बनाए जो उस टाइम पर थी, और उस चीज़ से जो डेटा मिलेगा, उस चीज़ से हमारा जो टेम्परेचर मिलेगा या जो हमें जो भी सारी Information मिलेगी, उसको जो हमारे सेडिमेंट कोर्स हमें मिले हैं दो हज़ार बारह में, उससे जो भी हमें कार्बन के जितने भी वैल्यू है, जितना हमारा टेम्परेचर चेंज हो सकता है over the period of time, ये सारी चीज़ों को अगर हम आपस में मैच कराएंगे तभी तो जाकर हम किसी चीज़ को प्रूफ कर पाएंगे कि हाँ सिमुलेशन में ऐसा दिख रहा है और एक्चुअल में जब हम देख रहे हैं तो भी ऐसा ही कुछ दिख रहा है, तो हाँ आप जो कह रहे हो वो सही है। ऐसे ही करके तो हम कंफर्म कर सकते हैं, और तो कोई तरीका है नहीं हमारे पास। या फिर भैया आप एक टाइम मशीन बना लो और वापस जाकर देख लो कि क्या हुआ था। तो दूसरा ऑप्शन तो बिल्कुल कैंसिल है हमारे लिए, तो पहला ही ऑप्शन हम कर सकते हैं यूज़। तो साइंटिस्ट ने बिल्कुल यही करा जो भी टीम वॉल्केनो का कहना था, मतलब जो भी वो लोग कह रहे थे कि ये ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, अगर वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो उसमें हमें डेक्कन ट्रैप्स में हमें कौन कौन सी चीज़ें मिली, मतलब ठंडे होने के बाद जो चीज़ बन गई ना, तो ठंडे होने से पहले वो लावा में क्या रही होगी, उससे कौन कौन सी गैसेज निकली होंगी, उस गैसेज ने क्लाइमेट पर क्या इफेक्ट डाला होगा, इन सारी चीज़ों को अपने जो कंप्यूटर सिमुलेशन है उसमें डाला और वहाँ से एक मॉडल टेम्परेचर निकाला और उस टेम्परेचर को मैच किया जो सेडिमेंट कोर से टेम्परेचर का डाटा निकला था उस चीज़ से। तो इस चीज़ को करने के बाद उन्होंने जो ये डेटा निकला सारा का सारा, इससे अलग अलग सिनेरियोज बनाए कि हाँ या तो ऐसा हुआ होगा, या तो ऐसा हुआ होगा, या तो ऐसा हुआ होगा। उनमें से ही एक सिनेरियो हमें ये बता रहा था कि जब ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था तो उसकी वजह से इस पूरे धरती का ग्लोबल टेम्परेचर करीब दो डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया था। <laughs> अब आप सोच रहे होगे यार दो डिग्री सेल्सियस बढ़ने से क्या ही हो जाएगा। तो अगर आपने हमारी ये वाली वीडियो नहीं देखी है जहां पर मैंने बताया है कि अगर धरती पर सिर्फ चार डिग्री ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ जाए तो उससे क्या होगा, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखना, इसमें आपको बहुत सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो दो डिग्री भले ही आपको सुनने में बहुत कम लग रहा होगा, लेकिन एक्चुअल में ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट हमारे धरती पर कर सकता है। लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात ये निकल कर आती है कि इस सिनेरियो में जब हमने मॉडल टेम्परेचर से सारी कुछ कैलकुलेशन करी और जब हमने सेडिमेंट कोर्स से उसको मैच कराने की कोशिश करी ना डेटा को, तो हमें पता चला कि जब ये asteroid इम्पैक्ट हुआ था, मतलब जो हमें ये वाली मिट्टी मिली ना यहाँ के आसपास, ये हमारा जो सेपरेशन है, जो इम्पैक्ट हुआ था वो यहाँ से होना शुरू हुआ, इतने टाइम तक, मतलब इतने हज़ार सालों तक उसके इम्पैक्ट का जो असर है वो रहा था। तो यहाँ पर इम्पैक्ट होना शुरू हुआ ये ब्लैक वाली लाइन पे। तो इससे पहले टेम्परेचर यहाँ पर बहुत ज़्यादा था, जब वॉल्केनिक इरप्शन हुआ तो उसने ग्लोबल टेम्परेचर को बढ़ा दिया, वो हमें मिट्टी में देखने को मिल रहा है कि टेम्परेचर यहाँ पर बढ़ा हुआ है। लेकिन जब तक वो asteroid इम्पैक्ट हुआ था तब तक टेम्परेचर वापस से नॉर्मल हो चुका था, मतलब जैसा टेम्परेचर पहले था वैसा ही टेम्परेचर इस इम्पैक्ट के बाद भी, मतलब इस इम्पैक्ट से पहले भी हो चुका था। क्योंकि अभी देखो ये जो क्रिटेशियस पीरियड है ये खत्म तो हुआ नहीं है, और ये जो पीरियड है इस पूरे पीरियड में dinosaurs थे। जब ये पीरियड खत्म हो गया इस इम्पैक्ट के बाद, ये जो पेलियोजीन पीरियड आ गया ना, इसमें dinosaurs खत्म हो गए थे। क्योंकि यहाँ पर जो ये यहाँ तक का पीरियड है इसमें हमें dinosaurs के पूप के सैंपल, उनके जो अलग अलग जो मतलब वो लोग खाते पीते थे, ये सारी चीज़ें, उनके पैरों के निशान, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। लेकिन यहाँ पर जो सैंपल्स है ना, इस सैंपल में हमें dinosaurs के होने का नामो निशान भी नहीं मिला। तो इससे साफ हो जाता है कि इस सिनेरियो से कि अगर आप कह रहे हो कि दो डिग्री टेम्परेचर बढ़ा था तो हाँ बढ़ा था, लेकिन इम्पैक्ट से पहले वो वापस ठीक भी हो गया था, नॉर्मल जो पहले था वैसे ही हो गया था। लेकिन dinosaurs तो अब भी थे, हमें सैंपल्स यहाँ पर बता रहे हैं dinosaurs थे। इम्पैक्ट के बाद हमें क्लियरली सैंपल्स बता रहे हैं कि इम्पैक्ट के बाद जो asteroid गिरा था उसके कुछ टाइम बाद dinosaurs बिल्कुल खत्म हो गए। तो यहाँ पर यह बात क्लियर हो जाती है कि जो दो डिग्री टेम्परेचर बढ़ने वाली बात थी वो तो आपकी बिल्कुल खत्म हो गई, इससे तो dinosaurs नहीं मरे। हो सकता है जिसने ये सिनेरियो सोचा था उसमें थोड़ी बहुत गलती हो गई होगी। तो चलो एक और सिनेरियो देख लेते हैं। इसमें क्या है कि मान लो दोबारा से हम अपने सेडिमेंट कोर्स को लेते हैं, ये हमारा सेडिमेंट कोर है, ठीक है। इसमें क्या है, जो अपने रिसर्चर्स हैं वो लोग क्या कह रहे हैं, वॉल्केनिक टीम वॉल्केनो वाले क्या कह रहे हैं कि जब आपका इम्पैक्ट हुआ उसके बाद भी जो हमारा वॉल्केनिक इरप्शन था वो चल रहा था, मतलब इरप्शन होना शुरू हुआ, वो लावा निकलता रहा निकलता रहा, asteroid हमारी धरती पर गिरा, उसकी वजह से जो इम्पैक्ट होना था वो हुआ, जो लाइफ जानी थी गई, पूरी लाइफ खत्म नहीं हुई, dinosaurs पूरी तरीके से खत्म नहीं हुए। अब उसका इम्पैक्ट खत्म हो गया, लेकिन जो इरप्शन है वो अब भी हो रहा है। उस इरप्शन की वजह से ही जितने बचे हुए dinosaurs थे वो सारे के सारे मरे हैं। ये लोग मानने को तैयार ही नहीं है कि asteroid की वजह से हुआ था। चलो इनकी ये बात भी मान लेते हैं कि हाँ भाई चलो ठीक है, जो आपका इम्पैक्ट हुआ उसके बाद भी जो लावा है वो निकल रहा था। लेकिन जो हमें यहाँ पर सैंपल्स मिले हैं, यहाँ पर जब हमने उसकी स्टडी करी तो हमें ये पता चला कि इस जो लावा अगर निकल भी रहा था तो उसका कोई भी जो एटमॉस्फेयर है उसमें कोई भी हमें इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला। अब इमेजिन करो इतने बड़े लेवल पर अगर लावा निकल रहा है तो उसका भाई वो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकालेगा क्या, दूसरी गैसेज नहीं निकालेगा क्या?
उसका हमारे क्लाइमेट पे इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा है, ये चीज़ कैसे पॉसिबल है? वेल, तो उसका भी जवाब हमारे पास है, और वो जवाब है समुद्र के अंदर पाए जाने वाले सिंगल सेल्ड क्रिएचर जिनका नाम है फोर आर्म्स। देखो, हमारे एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होती है ना, उसको हमारा समुद्र भी एब्जॉर्ब करता है। वो समुद्र क्या मतलब जो प्लांट वगैरह हैं समुद्र के अंदर वो लोग यूज़ करते हैं, और बाकी जो दूसरे क्रिएचर्स हैं जिनको ज़रूरत है किसी चीज़ के लिए वो लोग अपना इस कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये जो फोर आर्म्स है ये क्या करते थे, ये जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स थे उनको लेते थे और उससे अपने लिए एक शेल बनाते थे जिसके अंदर वो प्रोटेक्ट रह सकें। तो वो सिंगल सेल जब तक जिंदा रहते थे वो धीरे धीरे करके ज़मीन की तरफ आते रहते थे, और जब वो मर जाते थे और जब उनका शेल ज़मीन पर आ जाता था तो वो धीरे धीरे डिग्रेड होता चला जाता था, और उस शेल के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद थी वो आपकी मिट्टी के अंदर मिल जाती थी। तो अब यहाँ पर हुआ क्या, जो आपकी एटमॉस्फेयर में मौजूद थी कार्बन डाइऑक्साइड वो पानी में एब्जॉर्ब हुई और पानी से इन फोर आर्म्स ने उसे जमीन में मिला दिया। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि क्रिटेशियस पीरियड के दौरान तो ये बहुत भारी मात्रा में समुद्र में मौजूद थे, लेकिन पेलियोजीन एरा के दौरान इन फोर आर्म्स का नामो निशान मिट चुका था। तो इससे देखो होता क्या था, जब फोर आर्म्स थे तो मोस्ट ऑफ the जो कार्बन डाइऑक्साइड समुद्र इनहेल करता था वो लोग फोर आर्म्स अपने यूज़ के लिए इस्तेमाल कर लेते थे। तो जो प्लांट वगैरह थे उन लोगों को बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड मिल नहीं पाती थी, इसलिए वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते थे, इसलिए उनकी क्वांटिटी भी कम थी। लेकिन अब क्योंकि फोर आर्म्स कम हो गए तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्लांट्स के लिए ज़्यादा अवेलेबल हो गया, तो इससे ज़्यादा प्लांट्स बनने लगे और उन प्लांट्स को और ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत पड़ने लगी। तो कुल मिलाकर हमारे समुद्र को जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ज़्यादा चाहिए थी, तो उसने एटमॉस्फेयर से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड लेना शुरू कर दिया। और यही वो वजह है जो मतलब इतना बड़ा इम्पैक्ट हुआ, इतना लावा निकला, तो उससे जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलनी चाहिए थी एटमॉस्फेयर में, जो क्लाइमेट चेंज होना चाहिए था वो नहीं हो पाया, क्योंकि मोस्ट ऑफ the जो कार्बन डाइऑक्साइड थी वो हमारे समुद्र ने ले ली। तो यहाँ से भी ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो वॉल्केनिक इरप्शन था उसकी वजह से जितने पूरी लाइफ जो है वो हमारी धरती पर खत्म नहीं हुई थी। और हम सब ये जानते हैं कि dinosaurs तभी खत्म हुए थे जब धरती पर पूरी तरीके से लाइफ खत्म हो गई थी। तो इस नई स्टडी के अकॉर्डिंग टीम एस्टेरॉयड एक बड़े मार्जिन से जीत जाती है। मतलब हमें कोई भी ऐसा प्रूफ नहीं मिला, एक ऐसा ठोस सिनेरियो नहीं मिला जिसको अगर हम पूरा जो कोर्स हमारी मिली है उसकी Information को अगर हम डाल दें उन सब में तो ये बता सके कि हाँ ये चीज़ वाकई में हुई थी, वाकई में जो वॉल्केनिक इरप्शन है उसकी वजह से चीज़ें ख़राब हुई थी, उसकी वजह से लाइफ ख़त्म हुई थी। और अगर हम बात करें एस्टेरॉयड की तो वहाँ पर आपको साफ देखने को मिल रहा है कि जो हमारा इम्पैक्ट होना शुरू हुआ था, जब ये यहाँ पर इम्पैक्ट हुआ था उसके कुछ ही टाइम बाद आप देखो ये जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है उसकी वजह से देखो कितना बड़ा टाइम है। इससे पहले जितने भी हमारे मास extinction हुए थे उसमें जो टाइम पीरियड था वो काफ़ी ज़्यादा था। मान लो जैसे यहाँ पर एक पूरा स्पीशीज़ ख़त्म हो गई, दुनिया में लाइफ थी वो ख़त्म हो गई इस टाइम पीरियड में, तो वो टाइम पीरियड काफ़ी ज़्यादा था, कई हज़ारों सालों का था। लेकिन जो dinosaurs के ख़त्म होने का टाइम पीरियड था वो कुछ सौ सालों का ही था।
मतलब बहुत छोटा टाइम पीरियड था, उतना ही टाइम पीरियड में dinosaurs खत्म हो गए। तो ये क्लियरली ये दिखाते हैं कि इम्पैक्ट की वजह से आधे से ज़्यादा तो इम्पैक्ट की वजह से ख़त्म हो गए, उसके बाद जो बचे खुचे थे इस इम्पैक्ट की वजह से जो धुआं निकला, जो जहरीली गैसेज निकली, उन्होंने इस पूरे धरती पर एक कवर बना लिया और उस कवर की वजह से उन इलाकों में जहाँ पर लाइफ थी वहाँ पर सनरेज नहीं आ पाई और सनरेज ना आ पाने की वजह से जो प्लांट्स थे वो अपना फूड नहीं बना पाए। और हम सबको पता है कि अगर सूरज की रोशनी अगर नहीं मिले धरती पर तो लाइफ किस तरीके से ख़त्म हो सकती है। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ होगा, जो इम्पैक्ट हुआ था उसके बाद जो लाइफ बच गई थी उनके साथ। तो आप मुझे बताओ, इस नई स्टडी के अकॉर्डिंग आपको जितने भी सिनेरियोज लग रहे हैं वो उस हिसाब से आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतनी चाहिए? और अगर आपका इससे पहले कोई अपना ओपिनियन था इसके बारे में तो आप क्या थे, मतलब आपका ओपिनियन क्या था, आप टीम वोल्केनो के साथ थे या फिर टीम एस्टेरॉयड के साथ? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।